हलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू तु टिगेटेबल व्लॉग्स दोस्तो यदि आप भी स्पिती वेली जाने का अपना टूर प्लाइन बना रहे हैं, वहाँ जाना चाहते हैं तो बहुत सारी ऐसी बाते हैं जिनका कि आपको वहाँ पर जाने से पहले ध्यान रखना पड़ेगा, वहाँ जाकर भी कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा जिसे कि आपके ट्रिप बिल्कुल भी खराब ना हो, क्योंकि यदि ट्रिप पर कुछ प्रॉब्लम वहाँ पर हो जाती है, तो आपके ट्रिप पूरी खराब हो सकती है, वहाँ पर आप बिल्कुल भी इंजॉई नहीं कर पाएंगे और आपको मुश्किलों का सामना भी करना पड़ सकता है तो I hope दोस्तों ये वीडियो काफी informative और काफी useful हो आपके लिए और काफी आपके लिए फाइदबन साभी तो येदि आप स्पिती वाली टिप पर जाने वाले हैं ये पसंद आजा है तो से लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए है सम्क्रिब नहीं किया है तो परी चैनल को सब्सक्राइब जरुब कर लीजिए तो छले दोस्तों वी दिर आगे बढ़ते हैं सब से बाट करते हैं दोस्तों वहां के रोट कर्डिशन स्की तो फ्रेंड्स वैसे तो जो शिमला से काज़ा वा जाने वाला रास्ता है वो साल के बारा महीं नहीं ओपन रहता है लेकिन सर्दियों के दिनों में यदि आप वहाँ पर जाते हैं तो ये क्योंकि बहुत ही एक हाई स्नोफॉल वाला रीजन है इसलिए आपको वहाँ पर सड़कों पर बर्फ मिल सकती है तो यदि आप अक्टूबर से लेकर फैबरी मार्च तक अपना टरप प्लान कर रहे हैं स्पिती वैली का तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि वहाँ एक नॉर्मल गाड़ी नहीं जा पाएगी आप सिर्फ फोर गाड़ी ही वहाँ पर ले जा पाएंगे क्योंकि उस समय आपको सड़कों पर बर्फ मिल सकती है साथ ही यह जो पूरा रास्ता है यह पूरा पहाड़ी है आपको हाई एल्टिट्यूट वाले रीजन में चलना होता है बहुत ही आपको कई जगह रास्ते खराब भी मिलेंग कई जगह ऐसी चटाने मिलेंगी जो कि बिल्कुल आपके सिर के उपर जुकी हुई है नाइडे डिग्री में और एक तरफ आपके उचे उचे पहाड़ है दुसरी तरफ गहरी खाई है जिसमें बहरती है नदी तो यह जो पूरा रास्ता है यह पूरा रास्ता भी काफी रि और खास तोर पे हाई अल्टिटूट वाले रिजन में ड्राइव करने का एक्सपीरियंस होना चाहिए और यह दि ड्रैवर जो है आपके साथ में यह आपको साथ में लेकर आ रहे है तो उन्हें भी हाई अल्टिटूट वाला जो रिजन होता है और ऐसे पहाड़ी जो एलि रास्ता है 40 किलो मीटर्स का वो रास्ता कच्चा है आपको वहां पर टाइम भी बहुत लगता है और पूरा पहाड़ी है एरिया है, सिंगल रोड आपको मिलेगा, कई जगा आपको टूटा भी मिलेगा, कई जगा कुछ पैच अच्छा भी मिल जाता है, तो गाड़ी बहुत साफधानी से चलानी है, थोड़ी सी भी गलती आपके लिए बहुत बड़ी समस्या है, वहाँ पर ले के आ सकती है, इसके जगा खतरनाक से ऐसे मोड आपको मिलेंगे, जहां बहुत ध्यान से आपको गाड़ी चलानी पड़ेगी, इसके बाद टाबो से लेकर काजा तक का जो रास्ता है, दोस्तों वो तो काफी खतरनाक है, और उचे-उचे पहाड मिलेंगे आपको, चारो तरफ से आपके नीचे आपके बहरी होती है, स्पिती नदी एक तरफ हूजे पहाड होते हैं, रास्ता भी कच्चा है, और बहुत ही रिस्की रास्ता है, बहुत ही सावधानी से आपको गाड़ी ड्राइव वहाँ पर करनी होती है लद्दाक के रोड्स की तुलना में, तो दोस्तो स्पिती वैली में यदि आप शिम्ला तरफ से जाते हैं, तो आपको कोई भी पास वहाँ नहीं मिलेगा इसी वज़े से ये रास्ता शिम्ला से काजा तक का साल के बारा मही में ही ओपन रहता है, साथ यह दि आप मनाली वाले रास्ते से काजा आते हैं, तो बीच में आपको मिलेगा कुंजूम पास, तो उस पास पर आपको बहुत ही केरफुली, बहुत ही सावधानी से गाड़ी तीन जगह चेक पोस्ट मिलती है, एक जब आपके नौर वेली में एंटर करते हैं, तो वहाँ पर एक चेक पोस्ट आपको मिलती है, वहाँ पर आपको आपकी गाड़ी की डिटेल लिखवाई जाती है, गाड़ी में कितने मैंबर्स ट्रेवल कर रहे हैं, उनकी डिटेल लि जाने दिया जाता है ऐसी एक सुन्डों में आपको चेक पोस्ट मिलेगा तो ये दो जगह और बीच में एक चेक पोस्ट और मलता है तो ये तीन जगह आपको चेक पोस्ट मिलेंगे तो वहां पर थोड़ी बहुत आपकी डीटेल लिखवा करके और वो आपको आगे जाने दे लेकिन रिकॉंग्पियों के बाद पहले प्रॉब्लम होती थी क्योंकि पहले दोस्तों रिकॉंग्पियों से लेकर काजा के बीच में कोई भी प्रॉब्लम नहीं था और ये रिकॉंग्पियों से काजा की जो दूरी है वो 211 किलोमीटर्स है तो उस एरिया में पहले कोई भी पेट्रोल पंप नहीं था लेकिन अभी आपके लिए पेट्रोल की कोई भी टेंशन लेनी की ज़रूरत नहीं है स्पिती वैली में क्योंकि अभी रिकॉंग प्यों से 68 किलोमीटर्स की दूरी पर पूह नाम की एक जगहा पर एक पेट्रोल पंप नया खुल गया है तो जो पूह नाम की जगहा है वो नाको से 38 किलोमीटर्स पहले है और पूह से काजा की जो दूरी है वो 148 किलोमीटर्स है तो इस रेंज में एक फूरविलर को तो कोई भी दिकत नहीं होती है यदि आपने रेकॉंग प्यों में पेट्रोल लवा लिया है तो उसके बाद आप काजा में डलवा सकते हैं इसके लावा बीच में पूह में भी डलवा सकते हैं लेकिन यदि आप बाइक से जा रहे हैं तो आपको आपके गाड़ी की क्या रेंज है उसे साफ से आप पिट्रोल केरी कर सकते हैं वैसे अब ज़रूरत नहीं पड़ती है पहले जब यह पूह में पिट्रोल पर नहीं खुला था तब महां पर पिट्रोल की प्रॉब्लम होती एक और में चीज है दोस्तो एमस की प्रॉब्लम यदि आप स्पिती वैली जाते हैं शिमला तरफ से तो शिमला से जब हम काजा पहुंचते हैं तो ग्रैजुली धीरे-धीरे हमारा हाई अल्टिट्यूट में जाना होता है तो हमारी बॉडी धीरे-धीरे अक्लिमाटाइज हो जाती है लेकिन फिर भी जो अगधि आप चितकुल जाते हैं तो चितकुल एक हाई अल्टिट्यूट वाले एरिया में है तो वहाँ पर आपको थोड़ी बहुत अमस की प्रॉब्लम हो सकती है तो आपको अमस बता दूं कि होता क्या है असल में जब हम हाई में सिया फिर Ams कहते हैं यह प्रॉब्लम जब हम मैदानी लागों में से अचानक से पहाड़ी रिजन में जाते हैं हाई अल्टिट्यूट वाले रिजन में जाते हैं तो वहाँ पर जब हम अचानक से पहुंचते तो हमारी बॉड़ी उस एक्मॉस्वेर के हिसाप से अपने के बाद आप कलपा जाते हैं तो कलपा भी एक हाई हल्टिटूट पर है वहां पर भी यह दी आपको पहले क्योंकि काजा के बाद जो इधर तीन जगह है हिकेम कॉमिक और लांगजा यदि आप वहां पर रुखने की कोशिश करेंगे तो जो कॉमिक है जहां पर आपको रुखने की फैसिलिटी मिल जाएगी इसके वाल अलावा लांगजा में आपको रुखने की फैसिलिटी मिल जाए है एमस की प्रॉब्लम ज़रूरी नहीं है कि सभी को हो सब की बॉड़ी अलग अलग तरीके से बिहेव करती है हम लोग जब पांच लोग गए थे तो सिर्फ मुझे अकेले को प्रोब्लम हुई थी बाकी हमारे साथ जो चार लोग औरते किसी को भी एमस की प्रॉब्लम नहीं हुई इसने जरूरी रही है कि सब को प्रॉब्लम हो लेकिन जासी पहले पहाडों पर जा चुके हैं और उस बात का ध्यान रखना है इसलिए आप कोशिश करें कि अलटीूट से काज़ा आ रहे हैं तो वहाँ पर AMS की प्रॉब्लम होने की संभवना ज्यादा है क्योंकि मनाली से जब आप काज़ा पहुंचते तो एकदम से आप एक ही दिन में काज़ा पहुंच जाते हैं और एक आपको पास भी क्रॉस करना होता है कुंसुंप्रास चुकि काफी हाई पर है तो वहां AMS की प्रॉब्लम होने की संभवनाएं ज्यादा रहती हैं साथ ही वह हम दूरी एक ही दिन में कवर करते हैं तो बॉड़ी अड़ाप्ट भी नहीं हो पाती है तो ज्यादातर लोग कोशिशे करते हैं कि शिमला तरफ से काज़ा जाएं ताकि दो-ते दिन में स्पितिवेली जाते हैं तो यह एक बहुत ठंडा रीजन है तो यहाँ पर आपके पस परियाप्त मातरा में सारे वुलन्स होने चाहिए आपके साथ में इनर्स, जैकेट, टोपा, आपके हैंड गलव्स, आपका गला कवर करने के लिए मफलर वगरा यह सारी चीज़ें आप के साथ में होनी चाहिए वरना यहाँ पर बहुत ही ठंडी हवाय चलती है ठंड लगने से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है तो दोस्तों यही कुछ इंपॉर्टेंट बाते थी आपके लिए जानना ज़रूरी था स्पितिवेली जाने के पहले I hope वीडियो आपके लिए झाल